Hello friends, welcome to target study zone. आज के इस video में भिन्न का जोड़ घटाव गुना और भाग को बनाना सिखाएंगे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। यहाँ क्या है, भिन्न का जोड़ घटाव गुना और भाग। भिन्न का जोड़ घटाव और गुना भाग के लिए चार क्वेश्चन ले लिए हैं, ठीक। यहाँ पहला में क्या है, भिन्न का जोड़ है, दूसरा में भिन्न का घटाव है, तीसरा में भिन्न का गुना है और चौथा में भिन्न का भाग है। इस video में इस चारों क्वेश्चन को बिल्कुल आसानी से हल करना सिखाएंगे, तो आप लोग इस video को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस video में एक्सप्लेन के साथ बिल्कुल आसानी से हल करना सिखाएंगे। तो चलिए पहला में जो क्वेश्चन है, तीन बटा चार प्लस पाँच बटा छः प्लस आठ बटा नौ, यानी भिन्न का जोड़ हुआ, इसको पहले हल करके सीखते हैं। तो चलिए यहाँ पहला क्वेश्चन ले लिए हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, तीन बटा चार प्लस पाँच बटा छः प्लस आठ बटा नौ, ये भिन्न का जोड़ हुआ, ठीक। इसको सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, इसके हर के सभी संख्याओं को एलसीएम निकालते हैं, ठीक। इसके हर में क्या है, चार है, छः है और नौ है। इसको क्या करेंगे, एलसीएम पहले निकालेंगे, ठीक। तो इसका एलसीएम पहले निकाल लेते हैं। क्या है, चार है, छः है और नौ है। हर में जो रहता है उसका एलसीएम निकालते हैं, ठीक। तो हर का एलसीएम निकालने के लिए हर में जो था वो ले लिए हैं, ठीक। तो यहाँ पहले दो से लगाएंगे, दो से क्या हो जाएगा, दो दूना चार, दो तिहाई छः और नौ में नहीं लगेगा तो नौ का नौ उतार देंगे, ठीक। फिर यहाँ दो से लगाएंगे, दो से लगाएंगे तो यहाँ एक हो जाएगा, उसके बाद तीन, उसके बाद नौ हो जाएगा। अब क्या करेंगे, अब तीन से लगाएंगे, इसमें तीन से लगाने के बाद क्या हो जाएगा, ये एक हो जाएगा, तीन एकम तीन, ये भी एक हो जाएगा और तीन तिहाई नौ, ये तीन हो जाएगा, ठीक। अभी भी तीन से इसमें लग जाएगा, तो तीन से लगा देंगे तो यहाँ एक एक आ जाएगा। लास्ट में जब एक एक आ गया तो यहाँ एलसीएम का काम खत्म हो गया, ठीक। अब जिस संख्या से लगाए रहते हैं उसको आपस में गुना कर देंगे। जैसे क्या हो जाएगा, दो में दो से गुना करेंगे, दो दूना चार, चार में तीन से चार तिहाई बारह, बारह में फिर तीन से बारह तिहाई छत्तीस, यानी इसका एलसीएम जो आया कितना आ गया, छत्तीस आ गया। तो यहाँ क्या करेंगे, एक लाइन खींच लेंगे, ठीक। इस लाइन के नीचे इस छत्तीस को लिख लेंगे, यानी इस क्वेश्चन का एलसीएम कितना निकल कर आ गया, छत्तीस आ गया, ठीक। अब क्या करेंगे, ये जो चार है, चार से इस छत्तीस में भाग देंगे और जो भागफल आएगा उससे ऊपर वाला में गुना कर देंगे, ठीक। तो चार से जब छत्तीस में भाग देंगे तो कितना बार में कटेगा, चार नवा छत्तीस होता है, यानी नौ बार में कटेगा, ठीक। अगर इस तरह नहीं आए तो आप लोग इसका भाग भी लेकर देख सकते हैं, ठीक। तो चार से यहाँ करेंगे क्या हो जाएगा, चार नवा छत्तीस हो जाएगा, तो ये कट गया, इसका भागफल कितना आया, नौ आया। ये जो नौ आया इस नौ से ऊपर वाला में गुना करते हैं तो कितना हो जाएगा, नौ तिहाई सत्ताईस, तो यहाँ सत्ताईस लिख देंगे, ठीक। अब यहाँ प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह यहाँ दे देंगे। अब इस छः से छत्तीस में भाग देंगे, कितने बार में कटेगा, छः छक छत्तीस, यानी भागफल छः आएगा। तो उसी छः से पाँच में गुना करेंगे तो छः पचे कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, तो यहाँ तीस लिख देंगे, ठीक। अब उसके बाद प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देंगे। अब इस नौ से छत्तीस में भाग देंगे तो नौ से छत्तीस में जब भाग देंगे तो भागफल कितना आएगा, यानी कितने बार में कटेगा, नौ चौका छत्तीस, चार बार में कटेगा। तो उस चार से आठ में गुना करेंगे तो आठ चौका बत्तीस हो जाएगा, तो यहाँ बत्तीस लिख देंगे, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे, ऊपर वाला जितना संख्या आया है सभी को जोड़ देंगे, क्योंकि सब प्लस में है, ठीक। तो सबको कैसे जोड़ेंगे, सात जीरो सात हो जाएगा और दो जोड़ेंगे तो सात दो नौ हो जाएगा, ठीक। अब उसके बाद दो और तीन कितना हो जाएगा, पाँच, पाँच और तीन आठ हो जाएगा, तो यहाँ आठ लिख देंगे, ठीक। यानी नवासी आ गया और बटा में कितना है, छत्तीस है, तो छत्तीस लिख देंगे। यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी भिन्न के जोड़ को इसी तरह से आसानी से हल कर सकते हैं। अब जो अगला प्रश्न था भिन्न का घटाव, उसको लेकर हल करके और सीखते हैं। तो यहाँ दूसरा प्रश्न ले लिए हैं, क्या था, भिन्न का घटाव था, ठीक। चार बटा छः माइनस पाँच बटा दो माइनस चार बटा तीन है। इसमें भी क्या करेंगे, हर में जितना भी संख्या है सभी को क्या करेंगे, एलसीएम निकालेंगे, ठीक। तो इसके हर में क्या है, छः है, दो है और तीन है। क्या करेंगे, तीनों का एलसीएम निकालेंगे, ठीक। यहाँ क्या है, छः ले लेंगे, दो और तीन ले लेंगे, इसका एलसीएम निकालेंगे यानी लघुत्तम निकालेंगे, ठीक। अब एलसीएम निकालने के लिए क्या करेंगे, यहाँ दो से पहले लगाएंगे, क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, एक हो जाएगा, उसके बाद तीन में नहीं लगेगा, तीन का तीन उतार देंगे। अब क्या करेंगे, इसमें दो से नहीं लगने वाला है तो तीन से लगाएंगे, क्या हो जाएगा, तीन एकम तीन, यहाँ एक और यहाँ भी एक आ गया, ठीक। अब यहाँ एक एक जब आ गया तो एलसीएम का काम यहीं खत्म हो गया। अब क्या करेंगे, जिससे लगाए रहते हैं उससे गुना कर लेते हैं आपस में। यहाँ क्या है, दो है और तीन आया, तो दो और तीन में गुना करेंगे, दो तिहाई छः, यानी इसका एलसीएम कितना आ गया, छः आ गया। तो यहाँ क्या करेंगे, एक लाइन खींच लेंगे और इसके नीचे छः लिख लेंगे। अब इसके बाद इस छः से इस छः में भाग देंगे, कितने बार में कटेगा, छः एकम छः, यानी एक बार में कटेगा, तो एक जो आया उससे ऊपर में गुना करेंगे, चार एकम चार हो जाएगा। अब यहाँ माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह यहाँ दे देंगे। अब उसके बाद दो से छः में क्या करेंगे, भाग देंगे, कई बार में कटेगा, दो तिहाई छः, यानी तीन आ रहा है, तो तीन से ऊपर में गुना करेंगे तो तीन पचे कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा, तो यहाँ पंद्रह लिखेंगे। अब उसके बाद यहाँ माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह दे देंगे, ठीक। अब इसके बाद इस तीन से छः में क्या करेंगे, भाग देंगे, कितने बार में कटेगा, दो बार में कटेगा, तीन दूना छः होता है, तो उसी दो से ऊपर वाला में क्या करेंगे, गुना करेंगे, चार दूना आठ हो जाएगा, तो यहाँ आठ लिख देंगे, ठीक। इसके आगे इसको सॉल्व करेंगे, क्या हो जाएगा, यहाँ चार प्लस में है और ये दोनों माइनस में है, तो प्लस वाला पहले लिख लेंगे। अब ये जो दोनों माइनस में है इसको क्या करेंगे, जोड़ देंगे, तो पंद्रह और आठ कितना हो जाएगा, तेईस हो जाएगा, तो यहाँ तेईस लिखेंगे। अब यहाँ माइनस का चिन्ह इसमें लगा हुआ है तो माइनस का चिन्ह लगा देंगे, ठीक। अब बटा में कितना है, छः है, तो छः लिख देंगे, ठीक। अब इसके बाद एक प्लस में है और एक माइनस में है, तो एक प्लस में एक माइनस में रहता है तो क्या होता है, घट जाता है, तो तेईस में से चार को घटाएंगे कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा। अब बटा में कितना है, छः है, तो छः लिख देंगे। लेकिन यहाँ आप चिन्ह का ध्यान देंगे, चिन्ह कौन सा होगा, इस दोनों में देखेंगे बड़ा कौन है, इस दोनों में बड़ा तेईस है, तेईस के साथ क्या है, माइनस का चिन्ह है, तो इसमें माइनस का चिन्ह लग जाएगा। यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी भिन्न के घटाव को इसी तरह से आसानी से हल कर सकते हैं। अब जो अगला प्रश्न था तीन नंबर में, वो क्या था, bhinn ka guna था। चलिए उसको भी हल करके सीखते हैं।
तो यहाँ तीसरा प्रश्न ले लिए हैं, क्या है, पंद्रह बटा तेरह गुना बारह बटा नौ गुना अठारह बटा चौबीस है, ठीक। इसको हल करना है। इसको हल करने के लिए क्या करेंगे, इसमें कैसे काटा जा सकता है, जैसे ऊपर और नीचे इस तरह काट सकते हैं या इस तरह तिरछा काट सकते हैं, आमने सामने इसमें नहीं कटता है, आमने और सामने सिर्फ गुना होता है, ठीक। इसमें कैसे काट सकते हैं, या तो इस तरह तिरछा काट सकते हैं या ऊपर नीचे इस तरह काट सकते हैं, ठीक। अगर इस संख्या से यहाँ वाला संख्या अगर कट जाए तो काट सकते हैं, लेकिन इस संख्या से अगर ये संख्या कटे तो नहीं काटेंगे, गुना होता है आमने सामने, ठीक। तो चलिए अब इसको हल करते हैं। यहाँ जो तेरह है, इस तेरह से ऊपर वाला कोई भी संख्या को काट सकते हैं, ठीक। तो यहाँ तेरह से कोई भी संख्या यहाँ कटने वाला नहीं है। अब दूसरा का चेक करेंगे, यहाँ नौ है, नौ से अब देखेंगे कौन संख्या कटने वाला है। ऊपर पंद्रह भी कटेगा, बारह भी कटेगा और अठारह भी कट जाएगा, ठीक। तो जो काटने में थोड़ा आसान लगे वो हम लोग काटेंगे। यहाँ नौ एकम नौ और नौ दूना अठारह, ये आसानी से कट गया, ठीक। तो अब यहाँ एक आ गया। अब इसके आगे देखेंगे, इसके आगे क्या है, चौबीस है। अब इस चौबीस से ऊपर देखेंगे किससे किससे कटने वाला है, ठीक। यहाँ ऐसे भी इसको काट सकते हैं, पंद्रह और चौबीस और बारह और चौबीस इस तरह भी काट सकते हैं और दो और चौबीस इस तरह भी काट सकते हैं, ठीक। लेकिन इसमें देखेंगे काटने में आसानी कौन सा है, यहाँ बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस, यहाँ ऐसे काट सकते हैं, ऐसे काटने में आसानी होता है, ठीक। अगर पंद्रह से काटते तो क्या हो जाता, तीन से काटते तो तीन पचे पंद्रह हो जाता, तीन आठ चौबीस हो जाता, फिर यहाँ भी बचता, यहाँ भी बच जाता। लेकिन यहाँ देखेंगे कि किससे एक ही बार में कट जाने वाला है और आसान है, ठीक। तो ये आसान लगा इसलिए ऐसे काट दिए हैं, ठीक। अब और भी चेक करेंगे कौन संख्या कटने वाला है। यहाँ दो ऊपर भी है, दो नीचे भी है, तो दो एकम दो, दो एकम दो, ये दो से दो कट गया, ठीक। अब नीचे सिर्फ तेरह बचा और ऊपर पंद्रह बचा। अब इसमें कटने वाला कहीं भी नहीं है, तो क्या करेंगे, यहाँ पंद्रह ऊपर बचा और यहाँ एक है, तो पंद्रह में एक से जब गुना करेंगे कितना हो जाएगा, पंद्रह हो जाएगा। अब बटा के नीचे कितना है, तेरह है और यहाँ एक है, तो तेरह में एक से गुना करेंगे तो तेरह हो जाएगा, ठीक। यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी भिन्न के गुना को इसी तरह आसानी से हल कर सकते हैं। अब जो अगला प्रश्न चार नंबर में था वो क्या था, भिन्न का भाग था। चलिए उसको भी लेकर हल करके और सीखते हैं। तो चौथा प्रश्न यहाँ ले लिए हैं, क्या है, नौ बटा पंद्रह और ये जो साइन दिए हुआ है भाग का साइन है, ठीक। तो नौ बटा पंद्रह भाग बारह बटा चौदह भाग और अठारह बटा बारह है, ठीक। इसको सॉल्व करेंगे। इसको सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं, यहाँ ध्यान दीजिएगा, क्या है, यहाँ नौ बटा पंद्रह है तो नौ बटा पंद्रह यहाँ पहले वाला जो है वो उतार देंगे, ठीक। उसके बाद यहाँ भाग का साइन है, यानी भाग का चिन्ह दिए हुआ है, इसको क्या करेंगे, गुना में कन्वर्ट करेंगे। जब गुना में कन्वर्ट होता है भाग तो उसके बगल वाला जो भिन्न रहता है वो क्या होता है, पलट जाता है। जैसे यहाँ बारह बटा चौदह है तो भाग से गुना हुआ है तो ये चौदह बटा बारह हो जाएगा, तो यहाँ चौदह बटा बारह लिख देंगे, ठीक। यहाँ क्या हुआ है, यहाँ भाग का साइन था यानी भाग का चिन्ह था, ठीक। इसको क्या किए हैं, गुना में कन्वर्ट किए हैं। गुना में जब कन्वर्ट किए हैं तो इसके बगल वाला जो भिन्न रहता है यानी क्या है, बारह बटा चौदह है, तो ये चौदह बटा बारह हो गया, ठीक। अब उसी तरह यहाँ क्या है, भाग का साइन है यानी चिन्ह है, तो इसको भी क्या करेंगे, गुना में कन्वर्ट करेंगे। यहाँ अठारह बटा बारह है तो क्या हो जाएगा, बारह बटा अठारह हो जाएगा, ठीक। तो बारह बटा अठारह यहाँ लिख देंगे। अब इसके बाद क्या आ गया, ये गुना के फॉर्मेट में आ गया। तो इससे पहले जो हम लोग गुना बनाए हैं आसानी से, इसको भी उसी तरह आसानी से हल करेंगे और काटेंगे, ठीक। अब यहाँ देखेंगे कौन संख्या किससे कटने वाला है, ठीक। तो पंद्रह को चेक करेंगे, पंद्रह से कौन कौन ऊपर संख्या कटने वाला है, ठीक। तो ये जो नौ है, ये पंद्रह है, ये दोनों कट सकता है। ये तीन से कटेगा, तीन पचे पंद्रह, तीन तिहाई नौ हो जाएगा, ठीक। अब फिर अब चेक करेंगे ये जो बारह है और ऊपर में कौन कौन संख्या से कटेगा, तो ये जो बारह है ये बारह से कट जाएगा, ठीक। अब उसके बाद क्या है, अठारह है, तो अठारह चेक करेंगे ऊपर कौन कौन संख्या से कटने वाला है, ठीक। तो यहाँ अगर इसको काटा जाए, तीन एकम तीन, तीन छक अठारह, तो कट जाएगा, ठीक। अभी भी चेक करेंगे कटने वाला है या नहीं, तो यहाँ चौदह है, यहाँ छः है, ये भी दो से कट जाएगा। क्या हो जाएगा, दो से कटने के बाद दो तिहाई छः हो जाएगा और दो सत्ते चौदह हो जाएगा, ठीक। अब इसके बाद देखेंगे कि कटने वाला है कि नहीं। ऊपर सिर्फ सात बचा हुआ है और नीचे क्या है, यहाँ पाँच है और यहाँ तीन है, ठीक। तो अब इसमें कटने वाला कुछ भी नहीं है, तो क्या करेंगे, गुना करके इसको लिख देंगे। ऊपर क्या बचा है, सात है और यहाँ एक है, तो सात में एक से गुना कर देंगे, सात एकम सात हो जाएगा, ठीक। अब नीचे क्या क्या बचा हुआ है, नीचे यहाँ पाँच है और यहाँ तीन है, तो पाँच में तीन से जब गुना करेंगे कितना हो जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह हो जाएगा, तो पंद्रह यहाँ लिख देंगे, ठीक। सात बटा जो पंद्रह आया यही इसका आंसर हो गया। तो चलिए आप लोग भी इसी प्रकार से भिन्न का जोड़ घटाव गुना और भाग आसानी से हल कर सकते हैं। I hope कि इस video में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये video आपको अच्छी लगी तो video को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.